नमस्कार रशकों आप सभी का हमारे यूटीब चनल पर इबार बहुत बहुत फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज किस वीडियो में हम सभी के सपनों का अर्ट लेका फिर से उपसित है दोस्तों आज किस वीटियों में हम सभी जानेंगे सपने में मुर्गा या मुर्गी देखने का आर्थ है दोस्तों बात करें अगर हिस्ट पुष्ट सुन्दर मुर्गा आपको दिख रहा है तो आपको कोई अच्छा काम होने वाला है दोस्तों ये सफना आपकी जीवन में कुछ अच्छा होने का सूचक सुभागी व्रधि का सफना कहा जाता है कारेश्छेत्र में आपको प्रसनिसा मिलेगी यानि कि आप अच्छा कर पाएंगे कमजूर मुर्गा देखना दोस्तों यही सपना आपको समाज में लजजित होना इस ओर संकेट करता है अगर अंडा देखा है मुर्गी का दोस्तों तो आपके ग्यान की या स्वभागी की शुरुआत हो सकती कोई नया काम कर सकते हैं अगर मुर्गा या मुर्गी को चूजे के साथ देख सकते हैं तो आपके घर में खुशियां आ सकती हैं सपने में मृतक मुर्गा मुर्गी देखना दोस्तों ये आपके लिए थोड़ी आफ़त वाली बात हो सकती है चानब कोई ऐसा काम हो सकता जिसे आपको थोड़ी परिशानी हो सकती है अगर मुर्गा मुर्गी को पकड़ते भी यह देख रहा है तो अच्छा यह माना जाता है कारचेत में सफलता फ्राप्ति का संकीत माना जाता है दोस्तों मुर्गा जो है भगवान शंकर जी के पुत्र कारतिके का वाहन माना जाता है मुर्गन दोस्तों दक्षण भारत में मुर्गन के साथ में भगवान को पूचा जाता है और उन्हें मुर्गन के ही नाम से जाना जाता है मुरूगा उनका वाहन है और आज कर लो इसे खाते हैं कितना बड़ा अपरात करते हैं एक तरह से वो सौ को खाते हैं दोस्तो एक बाल निकलाता है चीटी तो उसे हम नहीं खा पाते हैं दोस्तो इस बड़े बड़े जीवों के हत्याग ऐसे कोई करके खा सकता है एक तरह से वो सौ खा रहा है ऐसा भी नहीं है कि कोई ये सब खा करके 500 साल जी जाएगा तो जब हम 100 साल की आई हुई हमको मिले हो उसमें भी कितने दिन हमें रहना ये भी नहीं पता तो हम क्यों किसी की हत्या करें एक बाल हमारा फूइन उस्ताथ में बहुत दर्द होता है यह लिए दोस्तों अहिंसा धर्म कपालन करिए क्या llama जाइंसा पर्मो धर्महा और धर्मो रक्रवु यौन अपढ़ दर्षिघ है कि धा Y التي घ्म दर्षिदा को मुर्ण देखने शुबाश्चुपाराम और तोड़ी से जानकारी और नारज लाई करें दोस्तों को शियर कर नहीं के ृटिए